Hello everyone, welcome again. इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने देखा कि किस तरह से optical fiber से रिफ्लेक्शन होता है। optical fiber के अंदर यहाँ से एयर से निकल के जाती है optical fiber के अंदर, फिर optical fiber से अगर एंगल को एंगल ये बढ़ता जाए बढ़ता जाए ये थीटा, ये क्रिटिकल एंगल से, क्रिटिकल एंगल किसे कहते हैं? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर वो मैक्सिमम एंगल जिसपे कि ये जो ये जो रिफ्लेक्टेड रे है वो नाइन्टी डिग्री पे हो जाए, इससे जस्ट थोड़ा सा छोटा भी अगर हुआ तो ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा, ठीक है। और इससे बड़ा हुआ अगर ये इससे बड़ा हुआ तो क्या होगा, ये रिफ्लेक्शन हो जाएगा। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होने के लिए थीटा सी से बिल्कुल थोड़ा सा कम एंगल होना जरूरी है, ठीक है, पहली बात। अच्छा, दूसरी बात ये एक्सेप्टेंस एंगल हम लोगों ने पढ़ लिया था। एक्सेप्टेंस एंगल क्या है? वो मैक्सिमम एंगल जिस पर के टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाए फाइबर के अंदर, वही पढ़ लिया था। अब यहां पर हम लोग numerical Apparature निकालने वाले हैं, ठीक है। numerical Apparature निकालेंगे और देखेंगे कि ये क्या होता है। चलिए देखते हैं। तो <clears throat> देखते हैं, यहां पर देखेंगे अगर हम लोग तो यहां पर एक इस पॉइंट पर इस पॉइंट पर हो रहा है रिफ्लेक्शन। एयर एक मीडियम है, एयर एक मीडियम है जहां से लाइट आ रही है और फाइबर के अंदर जा रही है। तो एयर एक मीडियम है, फाइबर दूसरी मीडियम है। एयर के एयर से लाइट आई और फाइबर के अंदर गई, तो एयर से लाइट आई और फाइबर के अंदर गई, तो दो अलग अलग मीडियम है। तो दो अलग अलग मीडियम से एक एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जब लाइट जाती है उसको रिफ्रैक्शन कहते हैं, है ना, तो अपवर्तन कहते हैं। तो रिफ्रैक्शन का लॉ, स्नेल्स लॉ अगर हम लोग यहां लगाते हैं, स्नेल्स लॉ अगर लगाते हैं इस पॉइंट पर स्नेल्स लॉ लगाते हैं तो क्या हो जाएगा, sine theta acceptance angle divided by sine theta this one angle is equal to क्या होगा, कौन से वाले फाइबर में गई था, फाइबर में गई। अच्छा, अगर फाइबर ये कोर होता है, ये कोर होता है और ये क्लैडिंग होता है, है ना, इसके ऊपर वो बफर होता है, फिर जैकेट होता है। तो कोर को हमने अगर मीडियम वन माना तो इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो एन वन हो जाएगा। क्लैडिंग को अगर मीडियम टू माना तो इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो एन टू कह देंगे उसको। तो sine theta A divided by sine theta is equal to theta कौन से मीडियम में बन रहा है, फर्स्ट मीडियम में बन रहा है, तो N N one divided by N A जिस मीडियम में ये एंगल बनता है ऊपर वाला एंगल, उसके जस्ट अपोजिट वाला, जो अपोजिट वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऊपर रखते हैं। तो इस मीडियम में, एयर वाले मीडियम में एक्सेप्टेंस, ये पहला वाला एंगल बन रहा था, तो इसके अपोजिट वाला यानी फर्स्ट वाले मीडियम का जो है हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ लिया, और जिस मीडियम में ये बनता है उसके अपोजिट वाले का एन यहाँ रखते हैं। तो वही मैंने किया, इसका इस, इसका एंगल लिया तो इसके अपोजिट यानी फर्स्ट मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिया, इसका एंगल लिया तो इसके अपोजिट यानी एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिया, और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपने को पता है कि कितना होता है, वन होता है। ठीक है, तो इसको हम लोग अब सोल्व कर लेंगे। एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर वन होता है तो sine theta A divided by sine theta is equal to N one by one. Sine theta को यहां मल्टीप्लाई कर देंगे ले जा करके, तो हो जाएगा साइन थीटा ए। अब इस ट्रायंगल में देखते हैं, इस ट्रायंगल में यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, ये वाला नाइन्टी है क्योंकि हमने परपेंडिकुलर डाला है तो ये नाइन्टी है, और अगर ये नाइन्टी है और ये थीटा है तो क्या हम थीटा को ninety degree minus theta C लिख सकते हैं? ये वाला, ये ये एंगल सी है, थीटा सी है, तो इस एंगल को क्या हम नाइन्टी माइनस थीटा सी लिख सकते हैं? तो अगर नाइन्टी माइनस थीटा सी लिख सकते हैं तो क्या हो जाएगा, साइन थीटा ए क्या हो जाएगा is equal to N one sine ninety minus theta C, ये हो जाएगा। अब अगर ये हो गया तो sine ninety minus theta is equal to cos theta होता है, ये हम लोगों ने पढ़ा है, तो हो जाएगा sine theta A is equal to N one cos theta C, और cos theta C is equal to क्या होता है, one minus sine square theta C होता है, one minus sine square theta C. This will be our equation number one. इसको हमने इक्वेशन नंबर वन कह लिया। ठीक है, चलिए अब देखते हैं इक्वेशन नंबर वन के बाद इक्वेशन नंबर टू, फिर से स्नेल्स लॉ लगाते हैं। इसको मैं मिटा देता हूँ, इक्वेशन नंबर वन अपने को चाहिए तो वन को रखता हूँ, बाकी को मिटा देता हूँ। ठीक है, वन को रहने देते हैं, वन चाहिए, बाकी को मिटा देते हैं। इक्वेशन नंबर वन हो गया। स्नेल्स लॉ फिर से लगाते हैं, फिर से कहाँ पर रिफ्लेक्शन होने के चांसेस, यहाँ पर थोड़ा सा भी ज्यादा हुआ तो ये इधर भग जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम स्नेल्स लॉ लगाते हैं तो क्या हो जाएगा, देखें साइन theta C divided by sine, अब इसका अपोजिट एंगल नाइंटी है तो sine ninety is equal to क्या हो जाएगा, ये एन टू है, थीटा सी एन टू है, ये एन टू है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो यहाँ N two divided by N one, ये हो गया अपना एंगल। साइन नाइंटी कितना होता है, साइन नाइंटी सबको पता है वन होता है, और तो हो जाएगा क्या, sine theta C is equal to N two by N one. Sine theta C is equal to N two by N one, this will be our equation number two. Equation number two की वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में यहां पर रखने पर हम क्या हमें क्या मिलेगा वन एंड टू से, sine theta A is equal to N one root under one minus sine theta C की इस वैल्यू को उठा करके यहां पे रखेंगे तो हो जाएगा N two by N one का square, and this will be what, this will be sine theta A is equal to N one one minus N two का स्क्वायर बाई एन वन का स्क्वायर। मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको इरेज कर देता हूं मैं, मल्टीप्लाई कर दीजिए, sine theta A is equal to, इसको इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, एल सी एम लेंगे वन है तो चला जाएगा ऊपर, तो N one root under N one square minus N two square divided by N one square, ठीक है। एन वन स्क्वायर जो है रूट से बाहर निकलेगा तो sine theta A is equal to N one root under N one square minus N two square by N one बाहर आ गया, तो क्या हुआ, ऊपर से एन वन नीचे से एन वन कट गया, तो क्या बच गया, sine theta A is equal to root under N one square minus N two square. This is our numerical aperture, this is our numerical aperture. ये निकल गया। तो ये एक इस न्यूमेरिकल पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आरजीपी में एक बार अगर ऑब्जेक्टिव आया तो सबसे पहले ये पूछेगा, क्या क्या पूछेगा बता देता हूं। एक तो ये फॉर्मूला पूछ सकता है वर्ड numerical Apparature का, ठीक है, हाँ ये पूछ सकता है numerical aperture, का फॉर्मूला ये तो मैंने बता दिया, फॉर्मूला बता दिया। अच्छा, इसमें से क्या क्या पूछ सकता है, देखिए आप, थीटा सी पे क्रिटिकल एंगल पे क्वेश्चन आ सकता है। What is critical angle, ध्यान से समझिए, क्रिटिकल एंगल ये हम लोग ट्वेल्थ क्लास में पढ़ चुके हैं। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे क्वेश्चन पूछ सकता है। पीछे वाली क्लास में थोड़ा उसमें मैंने आ, सारी चीजें बता दी हैं कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या है, आ, नहीं देखा आपने तो पहले जाके देखिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या है, क्रिटिकल एंगल क्या है, सब बताया है, ठीक है। तो इसमें फिर से बता देता हूं मैं, क्रिटिकल एंगल पे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से एक्सेप्टेंस एंगल पे तो जाहिर सी बात है, पीछे वाला पीछे की क्लास जो है, लेक्चर जो है, पीछे वाला वीडियो में एक्सेप्टेंस कोन और एक्सेप्टेंस एंगल और एक्सेप्टेंस कोन बताया था, वो जाके देखिए। और इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके बाद क्या पूछ सकता है, स्नेल्स लॉ हो सकता है पूछ दे, क्योंकि स्नेल्स लॉ से ही ये सब बना है। उसके बाद numerical Apparature का हो सकता है, numerical Apparature में आ, ये दे दे, एन वन एन टू दे दे और बोले कि numerical Apparature निकालो, ठीक है। तो ये ये है numerical Apparature. एन वन की जगह पर एन वन रखिए, एन टू की जगह पर एन टू रखिए, कैलकुलेट कीजिए, जो आएगा वो वैल्यू है हमारा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी दो चीज़ें बची हुई है हमारी, एक we number lecture वो यूनिट फोर ख़त्म करने के लिए एक we number बचा हुआ है, एक एटेन्यूएशन बचा हुआ है। तो we number और एटेन्यूएशन अगले दो वीडियोस में देखेंगे और ये लेक्चर, ये यूनिट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो मिलते हैं।